तो जो हमारा अगला टॉपिक है डाट इस पी एन जंक्शन डायोट और इसके वज़े मैं लिखने रहा क्योंकि इसमें थोड़े थियर्टी के ज्यादा आया थियूरी तो मैं आपको यहां से दिखा रहा हूं मैं रीड करके बताऊंगा बच्छे देखें तो इसमें सबसे प जो पैपर में पूछते हैं कि यहां से स्टार्ट होता है एक ड्रैंगल बनाना एक लैनी Transit बनाजी एक लोवादमनी अगला और यहां पर फीकला इस वाले को में को कहते हैं अनोड कि और इस वाले अंड़ को हम कहते हैं कै थोड़ कहते हैं यह वाला प्रेशन अपको होता है जो यह ट्रेंगल है टाइप का और यह लाइन जो होती है इसे हमकिए एन टाइप तो जब पी portion and portion से मिलता है तो हमारे पास जो diode मिलती है diode का मतलब है बच्चे diode का एक यह काम है it conduct electricity it conduct i Kubernetes durchaus basically लोग यह भी पूछ सकते हैं आप तो जो में पहले एक चप्टर में बढ़ा रहा था आपको कि रहे resistance है एक बैटरी लगी हुई है यहां क्या होता है उसमें भी के कड़िक्ट करती है यह extract बगाने का फैदा क्या है तो बचें का फाइब है यहां से जाना है टो कर्ण्ट किसी भी डिरेक्षिन सबायांस के खांट हो है कि पांसी रना जा सकते हैं बोथ देच्शन में फ्लो करा सकते हैं कि इन यह है अबchan apa कि एक प्रिवेंट सुइवार्डशी कि फ्लो ओस तरफ करेंट का उल्टा आना हमेशा यह रोकेगी या प्लाय प्चेंज्ज नहीं गर लो ठीक है बचसे अ आपको अगे चाप्टर में समझ आएगा यह कि सरकेट डाग्राम में आपको पता होना चाहिए नोट यह त्रेंगल पॉर्शन पी टाइप कहते हैं लेन को एंट कहते हैं और यह आपकी कहा है का थोड़ आप बात आती है पी एंट जंक्शन डायोड बंती कैसे है वो टॉपि अब कि लिए में पॉर्शन झाओं बेंगे उन्हें क्या कहेंगे पी एंट यूड बन जाती है और देखिया की इसको फॉर्म कैसे करना है बनाते कैसे है फस्टसौंड ग्रो पी टाइब सावी कंडॉक्टर बाई एडिंग इंपुरिटीग्थ वार्श थ्री विलंस एलक् आपको पता है P में मैंने बताया था P कैसे बनता है ट्राइवलेंट इंप्यूटी एड़ करनी है जिसमें आउटर मुशल में फाइव थ्री एलेक्टरन होते है तो कौन-कौन से हैं हम आपको पता है मैंने बताया था है ना बोरॉन जैसे हमने पी बनाया उसके साथ साथ हमें एंटाइब भी बनाना है एंटाइब समिकंड़क्टर बाइडिंग एंटाइब बनाईए बाइडिंग इंप्यूटी एविंग फाइफ वैलेंस इलेक्टरन तो उसमें कुन सा एक्जेम्पल था फॉर्स वर्स को आड़ करेंगे यह वर में दर्द क्रिस्टल उप्टेंट इन सिंगल होल वन हाफ आफ एक पूरा हाफ जो है जैसे क्रिस्टल बन रहा है आपका उसका वन बैटू हिस्सा क्या होगा पी टाइप और वन बैटू हिस्सा पी टाइप अनादर हाफ फॉर्स फॉंक्शन एज और टाइप समीकंडूक्टर देर वैल डिफैंट जंशन बिटूइन दो बोशन अब यह क्या है जिए जिए पोड़ाँ आपको प्रेंगा जो बड़ी इंपोर्टिन है इधर हमारे पास दो टाइप की चार्ज करियर होत dots the holes holes क्या होता है basicly positive positive charges क्या होता है positive charges और minority charge card Cause क्या होते है p portion की बात कर रहों बच्ये पी portion में minority charge को बनाने हम इसमेंbreaker P portion बनाने है यानिकि और एक दो आप इलेक्ट्रॉन बना के दिखा सकते हो ठीक है यह एक दो इलेक्ट्रॉन बना दीजिए बाकि मैक्सिम सारे क्या होंगे होल्स होंगे ठीक है वही केस आ जाएगा बच्छे एंड पॉर्शन के लिए जब मैं टाइप बनाओंगा तो एंड में मैजॉरिटी क्या होंगे और दो 30 कघूरिब आप दो या तीन मनादओ होल्स है तो इसमें मिल्स है और यह एलेक्ट्रॉन ए तो पी पॉर्शन में मैजॉर्टी वाले क्या है यह वक्न से है बसाविकन क्ई पॉछनुन में में जब बनाती हैं तो बिजों फेनी बेरेश बनता है हूता गया लिखनेर ब्कुंत एं गराम है यहां पर सारे थैक्राइध करेक्षल कर एकना अब हो जाते हैंák होता गया है जब FIR चार्ज एक्षार्जिस हैं तो यहांने वह बागना चाहते यहां से इल्क्टरॉंस इधर के तर milliards औरहें फिल्ड बन जाता है आप यहां पर एक रिच में चाजेडर का रहार जाता है पर रहा है यहां से एक वहां यहां जाना उसके बार यहां से इलेक्ट्रॉं का यहां जाना और पीसे फोल्स n का end जाना रुख जाता है क्योंकि यहां पर रास्ता बंति हो चुका है तो वह हो कैसा बेहिव करता है principal सद्ट्क्न यहां बेट्रियर बन गया बैरियर मतलब एक रूखावाट और उतको हम नोट करते हैं like a battery VB fictitious battery VB और जो 20 की जो layer SM कहते हैं depletion layer तो देखें कैसे बनता है potential barrier due to the difference in the concentration between electrons and holes in the two regions of PN junction the electrons from N region तो यानि कि N से electron P में आएंगे और P से holes N में जाएंगे तो वही लिखा हुआ है electrons from N region diffuse diffuse कहां पर जा रहा है diffused to the junction into P region and holes from P to holes P से कहां जाएंगे N में diffused हो जाएंगे the accumulation of the electric charges of opposite polarities in the two regions of junction give rise to electric field तो यहां पर जो charge इखटे हो रहे हैं यह electric field को यहां पर generate करेंगे this is as if a fictitious battery जैसे इसमें एक battery लगी हुई है connected across the junction तो यह junction है इसके बीच में battery लगी हुई है the electric field opposes further flow of electrons from N region to P region तो extra flow अब जो यह लग गया है हमारे पाद जो layer बनके depletion layer यह बाकी का और flow होने extra और charges के आने का रोग देता है उसको and opposes the flow of holes from P to N and electrons from N to P hence electric field इस setup तो इसके बीच में क्या setup हो जाता है इस रीजन में और जिसको हम कहते है potential barrier VB of the junction potential barrier और यह क्या करता है further diffusion of electrons and holes को electrons और holes को अपस में एक दिर्द से डिफ्यूस होने के लिए रोग देता है बच्छे यह हमारे पास होती है potential barrier और यह आपने याद अखना है value germanium के लिए potential barrier के कितनी value है 0.3 volt और silicon के लिए कितनी है 0.7 volt तो 0.3 germanium के लिए होता है potential barrier यानि कि VB और silicon के लिए कितना होता है बच्छे 0.7 volt तो यह आपका topic P injection का खतम हो गए यहां पर thank you और अपका आपका है बच्छे यह है बच्छे कितना है लिए जुझानर फजह बच्छे कितना है third तो लिए बच्छे इस चलमें न´क कितना है कि भी खिए बच्छे कितना है विए खिएई